तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक amplifier के बारे में जो कि दोस्तों Ahuja ब्रांड की amplifier है और दोस्तों एक हज़ार वाट्स की है। बहुत से लोग दोस्तों इस amplifier को यूज़ करते हैं क्योंकि दोस्तों इस amplifier से जो रिस्पॉन्स मिलता है वो नंबर एक का मिलता है। बहुत से लोग दोस्तों इस amplifier को डीजे के लिए भी यूज़ करते हैं और लाइव प्रोग्राम के लिए भी यूज़ करते हैं। हम दोस्तों आपको इस amplifier के बारे में बताएंगे कि दोस्तों आपको ये amplifier क्यों लेनी चाहिए। दोस्तों इसमें एक प्रॉफिट है, वो दोस्तों मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूं आगे। तो दोस्तों हम आपको इस वीडियो में पूरी नॉलेज देने वाले हैं, इस amplifier के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं कि दोस्तों इस amplifier की क्या स्पेसिफिकेशंस रहने वाली हैं, डिटेल्स क्या रहने वाले हैं और रिव्यू भी करने वाले हैं इस amplifier का। और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि दोस्तों इस amplifier का क्या प्राइस पड़ने वाला है और दोस्तों आपको ये amplifier क्यों लेने चाहिए। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली, वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। तो दोस्तों मेरा नाम है शोभित मौर्य और हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है Maurya DJ Vlogs. तो दोस्तों अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि दोस्तों मैं आप सभी के लिए डीजे से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूं। तो दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये हमारी amplifier Ahuja की तरफ से आती है, high wattage PA power amplifier, जो कि दोस्तों बहुत ही दोस्तों ये हमारी amplifier बेस्ट आती है Ahuja की तरफ से एक हज़ार वाट्स की। तो दोस्तों बात कर लेते हैं पहले इस amplifier के फ्रंट लुक की क्या देखने को मिल जाता है और फिर आपको स्पेसिफिकेशंस एंड लोड कैलकुलेशन के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों फ्रंट लुक में ही आपको Ahuja कंपनी का लोगो देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों ये हमारी amplifier Ahuja ब्रांड की तरफ से आती है। Ahuja ब्रांड दोस्तों हमारी भारत की ही कंपनी है, इसीलिए दोस्तों Ahuja ब्रांड बहुत लोग पसंद भी करते हैं और इस amplifier को भी लोग पसंद करते हैं। और दोस्तों आपको यहाँ पे spa 10000 देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों इस amplifier का मॉडल नंबर है, जो कि दोस्तों बेस्ट ये हमारी amplifier होने वाली है। एंड आपको यहाँ पे सुपर पावर amplifier मेंशन किया गया है, जो कि दोस्तों ये हमारी पावर amplifier है एंड सुपर पावर amplifier है। और दोस्तों आपको यहाँ पे एक मास्टर वॉल्यूम देखने को मिल जाती है और दोस्तों एक बेस का वॉल्यूम देखने को मिल जाता है और दोस्तों एक ट्रेबल का भी वॉल्यूम देखने को मिल जाता है, जो कि हम अच्छे से ऑपरेट कर पाएंगे इस amplifier को विदाउट मिक्सर। और नीचे आपको यहाँ पे एक हॉर्न चलाने के लिए मोड दिया गया है और दोस्तों एक बॉक्स चलाने के लिए मोड दिया गया है। अगर आपको इस amplifier को हॉर्न मोड पे भी चलाना होता है तो दोस्तों आप हॉर्न मोड पे भी चला सकते हैं और अगर आप स्पीकर चलाते हैं तो दोस्तों आप स्पीकर की तरफ कर सकते हैं। ये हमारा एक प्रॉफिट हो गया और भी आपको यहाँ पे प्रॉफिट एक और मिलने वाला है इस amplifier से। और यहाँ पे आपको एक रिसेट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर हमारा amplifier ओवरलोड में चला जाता है तो दोस्तों हम इस amplifier को रिसेट भी कर सकते हैं। और दोस्तों दो इंडिकेटर्स बल्ब देखने को मिल जाते हैं, जो कि दोस्तों एक रिसेट का दिया गया है एंड यहाँ पे एक ओवरलोड का दिया गया है।
और इसी के नीचे आपको दोस्तों एक ऑन ऑफ का स्विच देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों बेसिकली सभी एम्पलीफायरों में अवेलेबल ही होता है ऑन ऑफ का स्विच। और इसके ऊपर आपको ऑन का एक इंडिकेटर बल्ब देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे आपको दो साइड में हैंडल्स देखने को मिल जाते हैं और दोस्तों दो आपको ऊपर देखने को मिल जाते हैं हैंडल्स उठाने के लिए, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। और चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस amplifier की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। अगर दोस्तों मॉडल नंबर की बात की जाए इस amplifier की, तो दोस्तों आपको spa 10000 देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों इस amplifier का मॉडल नंबर है। अगर दोस्तों इस amplifier की फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स की बात की जाए तो दोस्तों आपको 15 हर्ट्ज से लेकर 15,000 हर्ट्ज देखने को मिल जाती है फ्रिक्वेंसी, जो कि दोस्तों बेस्ट दी गई है। इसमें दोस्तों टॉप आपका बहुत ही अच्छी तरीके से चलेगा, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स भी मिलने वाला है। और अब बात कर लेते हैं इस amplifier की सिग्नल टू नॉइस रेशियो की, जो कि इसका दोस्तों आपको 60 डीबी दिया गया है, जो कि इसमें दोस्तों हमें नॉइस बहुत ही कम सुनने को मिलती है। और दोस्तों स्पीकर आउटपुट की बात की जाए इस amplifier के, तो दोस्तों ये हमारा amplifier टू, टू में भी अवेलेबल है और दोस्तों फोर ओम में भी अवेलेबल है स्पीकर चलाने के लिए। और Driver Unit चलाने के लिए दोस्तों 70 वोल्टेज का ऑप्शन दिया गया है और दोस्तों 100 वोल्टेज का भी ऑप्शन दिया गया है। और अब बात कर लेते हैं इस amplifier के वेट की, तो दोस्तों आपको 41 केजी देखने को मिल जाता है इस amplifier का वेट, जो कि दोस्तों काफ़ी वजन में ये हमारा amplifier आता है। सिंग दोस्तों ये हमारा amplifier सिंगल चैनल में है, लेकिन काफ़ी अच्छा ये हमारा amplifier आता है Ahuja की तरफ से। और अब बात कर लेते हैं इस amplifier के पावर सप्लाई की कि दोस्तों हम इसमें एसी करंट कितना दें। अब दोस्तों आपको इसमें एक फ़ायदा होने वाला है, इसमें दोस्तों आपको एसी करंट 220 वोल्टेज देना है एसी करंट, और इसमें आपको डीसी भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस amplifier को आप डीसी में भी चला सकते हैं, मतलब अपनी कार बैटरी से भी चला सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसमें कार बैटरी आपको 4 लगानी होंगी 12 वोल्टेज की, जो कि डीसी इसमें आपको 48 वोल्टेज देना होगा, 48 वोल्टेज आपको देना होगा, जो कि 12 वोल्टेज की आपको 4 कार बैटरी लगानी है, तभी दोस्तों हमारा 48 वोल्टेज हो पाएगा। आप इसको लाइट पे भी चला सकते हैं, मतलब एसी करंट पे भी चला सकते हैं और आप डीसी पे भी चला सकते हैं इस amplifier को। ये बहुत ही अच्छी खुशखबरी है इस amplifier में हमें देखने को मिलती है। इसमें आप चाहे डीसी हो चाहे एसी हो, दोनों पे भी चला सकते हैं, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। चाहे टॉप चलाइए चाहे हॉर्न इस amplifier पे चलाइए, आप कुछ भी चला सकते हैं, हॉर्न या टॉप, चाहे एसी पे चलाएं चाहे डीसी पे चलाएं इस amplifier को, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छा ये फीचर्स हमें देखने को मिला है इस amplifier में, काफ़ी बेस्ट लगा ये हमें फीचर्स, जो कि दोस्तों Ahuja ने 1000 वाट्स में भी हमें डीसी ऑप्शन दिया है चलाने के लिए amplifier को, जो कि दोस्तों काफ़ी बेस्ट ये हमारे लिए ऑप्शन है।
चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस amplifier के पावर आउटपुट की। तो दोस्तों ये हमारा amplifier एक हज़ार वाट्स का है। तो दोस्तों ये हमारा amplifier एक हज़ार वाट्स आरएमएस में निकाल के आउटपुट देता है और इसका मैक्सिमम पावर दोस्तों तेरह सौ पचास वाट्स दिया गया है मैक्सिमम पावर। कंपनी कहती है अगर आप इस amplifier पे तेरह सौ पचास वाट्स तक का भी इस amplifier पे लोड दे देंगे तब भी दोस्तों ये हमारे amplifier में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, कंपनी का कहना है। आप इसमें दोस्तों तेरह सौ पचास वाट्स तक का भी मैक्सिमम लोड डाल सकते हैं, ये amplifier पीछे हटने वाला नहीं है। आप दिल खोल के इस amplifier पे लोड डाल सकते हैं तेरह सौ पचास वाट्स का। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि दोस्तों हम इसमें कितना टॉप चला सकते हैं, कितना बेस चला सकते हैं, कितने हॉर्न चला सकते हैं, सब कुछ अब आपको बताने वाले हैं। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि दोस्तों हम इस amplifier पे टॉप कितने चला सकते हैं। तो दोस्तों हम इस amplifier पे चाहें तो एक भी टॉप चला सकते हैं, चाहें तो दोस्तों दो भी टॉप चला सकते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं कि एक टॉप कैसे चला सकते हैं। दोस्तों हमारी amplifier के बैक सेटिंग में हमें एक कॉमन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और दोस्तों एक फोर ओम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। दोस्तों एक जो हमारा टॉप होता है उसका इम्पीडेंस होता है फोर ओम, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों हम इसमें एक हज़ार वाट्स का टॉप चला सकते हैं, जो कि आपको कनेक्शंस करने हैं। एक ब्लैक वाला हमें कॉमन में लगाना है टॉप का, और दोस्तों दूसरा रेड वाला आपको फोर ओम में लगा देना है। एक हज़ार वाट्स का टॉप आप इसमें फोर ओम पे चला सकते हैं। चाहे तो दोस्तों आप फोर ओम का तेरह सौ पचास वाट्स तक का भी लोड दे सकते हैं फोर ओम पे। अब बात कर लेते हैं दो टॉप हमें इसमें कैसे चला सकते हैं। दो टॉप को आपको चलाने के लिए जो हमें amplifier में कॉमन और दोस्तों टू ओम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है amplifier की बैक सेटिंग में। तो दोस्तों हमें दो टॉप इसमें हम चला सकते हैं, जो कि दोस्तों दो टॉपों को हमें पैरेलल में ही कनेक्शंस करने हैं। दोस्तों एक टॉप का हमारा इम्पीडेंस फोर ओम होता ही है। तो जब दोस्तों हम दो टॉपों के कनेक्शंस एक में करेंगे पैरेलल में, तो दोस्तों हमारा इम्पीडेंस बन जाता है टू ओम। तो दोस्तों दोनों टॉपों के जो हमारे वार्डेस होने चाहिए वो दोस्तों हमें एक हज़ार वार्डेस रखने हैं, ठीक है। चाहे तो दोस्तों आप इसमें एक ढाई सौ वार्डेस का भी स्पीकर लगा सकते हैं, तब भी हमारा दोस्तों एक हज़ार वार्डेस हो जाएगा। तो दोस्तों हमें एक कॉमन में लगाना है जो कि ब्लैक वाला लगाना है, और दोस्तों दूसरा हमारा रेड वाला बचा वो दोस्तों आपको टू ओम में लगाना है, तभी दोस्तों हमारा राइट कनेक्शन होगा। तो दोस्तों आप इस तरह से दो टॉप भी चला सकते हैं, और चाहें तो आप एक हज़ार वाट्स का एक भी टॉप चला सकते हैं और दो भी टॉप चला सकते हैं एक हज़ार वाट्स के दोनों टॉप, ठीक है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं कि दोस्तों हम इस amplifier पे हॉर्न कितने चला सकते हैं, मतलब Driver Unit कितने चला सकते हैं। तो दोस्तों आप इसमें अपने वाट्स के हिसाब से चला सकते हैं। चाहे तो दोस्तों आप इसमें पंद्रह से बीस भी चला सकते हैं, तीस भी चला सकते हैं, पच्चीस भी हॉर्न यूनिट चला सकते हैं, Driver Unit चला सकते हैं, वो दोस्तों आप पे डिपेंड करता है। आप इसमें बीस से पच्चीस हॉर्न चलाइए, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। लेकिन ज़्यादा आपको लेंथ मतलब दूर नहीं बांधना है हॉर्न को, आपको कम से कम बीस तीस मीटर की दूरी पे ही आपको पच्चीस से तीस हॉर्न बांधने हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे बता दिया इस amplifier के बारे में कि आपको टॉप कितने चलाने हैं और दोस्तों हॉर्न कितने चलाने हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको इस amplifier के बारे में पूरी जानकारी दे दी है कि दोस्तों आप इस amplifier पे कितने टॉप चला सकते हैं और कितने हॉर्न चला सकते हैं, मतलब Driver Unit कितने चला सकते हैं। तो दोस्तों मैंने पूरी जानकारी दे दी है। अब बात कर लेते हैं इस amplifier की प्राइस की। तो दोस्तों आपको बता दूं, प्राइस में हर एक वीडियो में हम आपको बताते रहते हैं कि इसका क्या प्राइस पड़ेगा, उसका क्या प्राइस पड़ेगा, स्पीकर का, amplifier का कितना क्या प्राइस पड़ता है। हम आपको इसमें ये इस amplifier का प्राइस नहीं बताने वाले हैं। आप लोगों को दोस्तों कमेंट करके बताना है कि दोस्तों इस amplifier का क्या प्राइस पड़ता है मार्केट में। अगर आपके पास ये amplifier है तो आपको दोस्तों कितने रुपए की मिली थी, आप लोग कमेंट करके इस amplifier का प्राइस ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों मैंने आपको इस amplifier के बारे में पूरी जानकारी दे दी है। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं आप सभी के लिए इसी तरह के वीडियोस लाता रहता हूं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।